नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel JARDHARI CLASSES में। दोस्तों आज से यहाँ पे उत्तराखंड जीके की एक नई सीरीज प्रारंभ की जा रही है, Uttarakhand History MCQ series. इससे पहले दोस्तों हम आपको उत्तराखंड हिस्ट्री कंप्लीट डिटेल्स में पढ़ा चुके हैं। अगर आपने अभी तक वो सीरीज नहीं देखी है तो आप प्लेलिस्ट में जा सकते हैं और वहाँ पे जो उत्तराखंड हिस्ट्री की 2022 वाली सीरीज है उसमें आप उन वीडियोज़ को देख सकते हैं। वो वीडियोज़ दोस्तों आपके जितने भी आगामी एग्जाम है, उत्तराखंड पुलिस एग्जाम, पटवारी, फॉरेस्ट गार्ड या जो आने वाली भर्तियां हैं उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो सिलेबस यहाँ पे हिस्ट्री का कंप्लीट हो चुका है और अब यहाँ पे बहुत सारे अभ्यर्थियों की मांग थी कि सर एमसीक्यू सीरीज शुरू की जाए उत्तराखंड हिस्ट्री की। तो उत्तराखंड हिस्ट्री की जो प्रमुख बुक्स है जैसे अजय रावत हो गई या यशवंत कटोच जी की बुक या जो भी अन्य महत्वपूर्ण बुक है जहाँ से बार बार एग्जाम में प्रश्न बनते हैं उत्तराखंड हिस्ट्री की, तो वहाँ से इन प्रश्नों का संग्रह करके दोस्तों और आपके लिए ये सीरीज़ हम यहाँ पे लेके आए हैं। तो उम्मीद करते हैं कि ये सीरीज़ भी आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण और हेल्पफुल होगी। इस सीरीज़ में दोस्तों आपको उत्तराखंड हिस्ट्री के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिटेल्स में पढ़ाए जाएंगे ताकि आपका उत्तराखंड हिस्ट्री का रिवीजन भी लगातार हो सके। साथ ही साथ इस सीरीज़ की जितनी भी Pdf होंगी वो आपको निःशुल्क वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या आप टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हैं JARDHARI CLASSES का, वहाँ से आप इनकी Pdf डाउनलोड कर सकते हैं। साथ साथ बहुत जल्दी आपके लिए उत्तराखंड डिस्ट्रिक्ट सीरीज एमसीक्यू और उत्तराखंड परीक्षावाणी एमसीक्यू सीरीज भी प्रारंभ की जाएगी कुछ दिनों बाद। तो शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन से। गढ़वाल भ्रातृ मंडल के प्रथम अधिवेशन का नेतृत्व किसने किया था? गढ़वाल भ्रातृ मंडल की बात करें तो इसका प्रथम अधिवेशन हुआ था 1908 में और कहाँ हुआ था ये? तो कोटद्वार में हुआ था और इसकी अध्यक्षता की थी कुलानंद बड़थ्वाल जी ने। डी ऑप्शन हो जाएगा इसका सही आंसर। अगर हम बात करें गढ़वाल भ्रातृ मंडल की स्थापना की तो स्थापना दोस्तों इसकी 1907 में होती है और इसके संस्थापक थे मथुरा प्रसाद नैथानी। क्यों की गई गढ़वाल भ्रातृ मंडल की स्थापना? उस समय क्या होता है कि गढ़वाल में विभिन्न जातियां थीं और उनके बीच डिस्टेंस या दूरियां बढ़ती जा रही थी, अलग-अलग जातियां अपने अपने अलग-अलग संगठन बनाने की सोच रही थी। तो गढ़वाल की विभिन्न जातियों के बीच बंधुत्व और सहयोग बढ़ाने के लिए गढ़वाल भ्रातृ मंडल की स्थापना की गई 1907 में मथुरा प्रसाद नैथानी जी द्वारा। जैसे कि इसके नाम से ही, गढ़वाल भ्रातृ मंडल के नाम से ही आप लगा सकते हैं कि गढ़वाल की जातियों के बीच बंधुत्व और सहयोग को बढ़ावा देना। तो प्रथम अधिवेशन 1908 में कोटद्वार में, जिसकी अध्यक्षता किसने की? कुलानंद बड़थ्वाल जी ने। डी ऑप्शन हो जाएगा इसका सही आंसर।
क्वेश्चन नंबर दो है, कौशिक समिति ने प्रस्तावित उत्तराखंड राज्य में कितने मंडलों की स्थापना की सिफारिश की थी? तो कौशिक, कौशिक समिति जिसका गठन क्यों किया गया था? ताकि वो उत्तराखंड के बारे में, वहाँ की भौगोलिक परिस्थिति के बारे में उस पर एक अपनी क्या दे सके, रिपोर्ट दे सके सरकार को। तो कौशिक समिति का गठन किया गया था 4 जनवरी 1994 को, क्योंकि उस समय उत्तर प्रदेश में था उत्तराखंड, और उत्तराखंड को पृथक राज्य बनाने के लिए ये समिति को गठित किया गया था ताकि ये रिपोर्ट सौंप सके। तो 4 जनवरी उन्नीस सौ चौरानवे को जब कौशिक समिति का गठन किया गया था और इसके अध्यक्ष थे रमाशंकर कोशी। 21 जून 1994 को सरकार को ये समिति अपनी रिपोर्ट सौंपती है और ये समिति सिफारिश करती है कि उत्तराखंड में कितने जनपद बनाए जाएं, मंडल, ठीक है, कितने मंडल बनाए जाएं, 3 मंडलों की ये सिफारिश करती है। तो बी ऑप्शन हो जाएगा, कौशिक समिति ने प्रस्तावित उत्तराखंड राज्य में कितने मंडलों की स्थापना की सिफारिश की थी? तो 3 मंडलों की सिफारिश की थी। क्वेश्चन नंबर थ्री है, 1917 में अल्मोड़ा में आयोजित कुमाऊं परिषद के पहले अधिवेशन की अध्यक्षता की गई। तो कुमाऊं परिषद का जो पहला अधिवेशन 1917 में अल्मोड़ा में आयोजित किया गया था, इसकी अध्यक्षता की गई थी जयदत्त जोशी जी द्वारा। सी ऑप्शन हो जाएगा सही आंसर। कुमाऊं परिषद के बारे में मैं आपको डिटेल्स में पढ़ा चुका हूँ। गठन इसका होता है कुमाऊं परिषद का 1916 में, सितंबर 1916 में नैनीताल जनपद में। और यहाँ पे जो इसका प्रथम अधिवेशन होता है वो होता है 1917 में अल्मोड़ा में। प्रथम अधिवेशन की अध्यक्षता की जाती है जयदत्त जोशी जी द्वारा। क्वेश्चन नंबर फोर है, चंद वंश के शासन काल में सिरतान किस प्रकार का कर था? तो चंद वंश के शासन काल में सिरतान था केवल नगद संबंधित कर। सी ऑप्शन क्वेश्चन नंबर चार का हो जाएगा सही आंसर। और सिरतान कर को सिरती कर के नाम से भी जाना जाता है। सिरती कर या सिरतान कर किस प्रकार का कर था? केवल नगदी कर था। क्वेश्चन नंबर फाइव है, उत्तराखंड का हुडली स्थल जहां से नीले रंग के शैलचित्र प्राप्त हुए हैं किस जनपद में स्थित है? हुडली स्थल एक प्राचीन स्थल है दोस्तों उत्तराखंड का, जहां से बहुत सारे ब्लू यानी नीले रंग के शैलचित्र प्राप्त हुए और यह है आपका उत्तरकाशी जनपद में स्थित। डी ऑप्शन हो जाएगा सही आंसर। और ऐसे ही अनेक प्राचीन स्थल जैसे कि लाखू डियारो अल्मोड़ा में है, गोरखिया गुफा ये चमोली जनपद में है। यहाँ से बहुत सारे ऐसे शैलचित्र प्राप्त हुए हैं जिससे हमें उत्तराखंड के ऐतिहासिक काल के बारे में जानकारी मिलती है। तो डी ऑप्शन हो जाएगा सही आंसर क्वेश्चन नंबर फाइव का।
क्वेश्चन नंबर सिक्स है, वर्तमान चमोली जिले के किस गांव में सन 1956 ईस्वी में महापाषाणीय समाधान खोजे गए थे? तो महापाषाणीय समाधान 1956 में खोजे गए थे उत्तराखंड के चमोली जनपद के मलारी गांव में, यानी ए ऑप्शन सही आंसर है। महापाषाणीय समाधान का सबसे महत्वपूर्ण स्थान है दोस्तों मलारी गांव उत्तराखंड का। और 1956 में ये महापाषाणीय समाधान यहाँ पे किसके द्वारा खोजे गए थे, यानी खोजकर्ता कौन थे? वो थे शिव प्रसाद डबराल। ये नाम भी आपको नोट करना है, इंपॉर्टेंट है। शिव प्रसाद डबराल जी द्वारा 1956 में महापाषाणीय समाधान खोजे गए थे मलारी गांव में। क्वेश्चन नंबर सात है, कुमाऊं परिषद की स्थापना के समय कुमाऊं कमिश्नरी का कमिश्नर कौन था? देखो अब यहाँ पे आपको ये ध्यान देना होगा कि कुमाऊं परिषद की स्थापना कब हुई, तो 1916 में स्थापना होती है कुमाऊं परिषद की, और इस समय जो कुमाऊं कमिश्नर था वो था पी विढम, यानी इसका हो जाएगा बी ऑप्शन सही आंसर। पी विढम के शासनकाल, इस, इसका जो शासनकाल रहा 1914 से लेकर 24 तक, और इसी बीच 1916 में स्थापना होती है कुमाऊं परिषद की। साथ साथ अब देखो यहाँ पे 1921 में कुली बेगार प्रथा समाप्त हुई, तो वो भी पी विढम के शासनकाल में, क्योंकि इसका शासनकाल है 1914 से और 24 तक। और साथ साथ गांधी जी का उत्तराखंड आगमन वो भी पी विढम के ही शासनकाल में हुआ। तो ये सारी चीज़ें मैं आपको डिटेल्स में यहाँ पे इसीलिए बता रहा हूँ ताकि आपको एक क्वेश्चन के साथ साथ बहुत सारे आपके क्वेश्चन यहाँ पे कवर हो सकें और रिवीजन आपका लगातार यहाँ पे हो सके। तो इस सीरीज़ के साथ अधिक से अधिक दोस्तों आपको जुड़ना है और ये वीडियोस शेयर ज़रूर करें। और ये क्वेश्चन आपको कितने आ रहे हैं, क्योंकि ये हिस्ट्री सीरीज़ मैंने डिटेल्स में आपको पढ़ा रखी है, वो भी बहुत पहले की, ठीक है, जनवरी से हमने प्रारंभ की थी और शायद एक डेढ़ महीने के अंतर्गत मैंने वो सीरीज़ आपको कंप्लीट कराई थी। तो तब से लेकर अब तक तो आपने काफ़ी बार रिवीजन भी कर लिया होगा। और उस सीरीज़ के आपको डिटेल्स में यदि Pdf चाहिए तो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। क्वेश्चन नंबर आठ है, कौन कत्यूरी राजाओं की कुल देवी के रूप में पूजी जाती है? तो कत्यूरी राजाओं की कुल देवी, ये सिंपल सा क्वेश्चन है, नंदा देवी, क्योंकि ये कई बार आप पढ़ चुके होंगे, कई बार मैंने इसके बारे में आपको बता रखा है। आठ का हो जाएगा डी ऑप्शन सही आंसर। क्वेश्चन नंबर नौ है, उत्तराखंड पृथक राज्य हेतु पर्वतीय राज्य परिषद का गठन कहाँ किया गया? पर्वतीय राज्य परिषद का गठन किया गया रामनगर में। कब किया गया? तो उन्नीस सौ सड़सठ में। और इसके अध्यक्ष कौन थे? तो वो थे राधा कृष्ण पांडे। और उपाध्यक्ष किसको बनाया गया था? गोविंद मेहरा जी को। और ये पर्वतीय राज्य परिषद का गठन क्यों किया गया था? उत्तराखंड पृथक राज्य बनाने हेतु। तो सी ऑप्शन हो जाएगा नौ का सही आंसर।
क्वेश्चन नंबर दस है, छांगलेस राजवंश की पुष्टि किस शिलालेख से मिलती है? कालसी शिलालेख, गोपेश्वर, चौकनी बोरा शिलालेख या लाखा मंडल शिलालेख। तो छागलेस राजवंश जो कि पांचवी शताब्दी का राजवंश जो कि देहरादून के आसपास इसकी स्थिति का पता चलता है और इसकी जानकारी मिलती है लाखा मंडल शिलालेख से, क्योंकि लाखा मंडल जो शिलालेख है ये भी देहरादून में स्थित है, क्योंकि लाखा मंडल कहाँ है तो देहरादून में ही स्थित है। तो ये शिलालेख भी देहरादून से प्राप्त हुआ। और इस राजवंश का जो ये छांगलेस राजा था जिसका ये शिलालेख प्राप्त होता है लाखा मंडल से, ऐसा माना जाता है कि इस वंश का ये आठवां राजा था, यानी इससे पहले सात राजा हो चुके थे छागलेस राजवंश की। तो डी ऑप्शन देहरादून से ये प्राप्त हुआ, देहरादून के लाखा मंडल शिलालेख से। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, निम्नलिखित शाह वंश के शासकों का कालक्रम होगा। तो शाह वंश के शासकों का जो कालक्रम है, देखो यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है महिपत शाह, ललित शाह, पृथ्वीपति शाह और फतेहपति शाह। इस प्रकार के प्रश्न भी कई बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो यहाँ पे होगा सबसे पहले तो महिपत शाह है, उसके बाद होगा पृथ्वीपति शाह, तो ये होगा फिर थर्ड वाला होगा पृथ्वीपति शाह, और फिर यहाँ पे कौन है, फतेहपति शाह है, और फिर है ललित शाह। ललित शाह सबसे अंत में आ जाएगा। ललित शाह वही शासक है दोस्तों जिसने बगवाली पोखर युद्ध में कुमाऊं के राजा को हराया था और वहाँ पे अपने पुत्र प्रद्युम्न शाह को राजगद्दी पर बिठाया था। और इसीलिए प्रद्युम्न शाह को इसलिए माना जाता है कि इसने दोनों जगह कुमाऊं में भी शासन किया और गढ़वाल में भी शासन किया प्रद्युम्न शाह ने, जो कि फतेहपति शाह का पुत्र था। तो फतेहपति शाह यहाँ पे लास्ट में आ जाएगा। तो देखो ऑप्शन कौन सा सही आ रहा है, ये वाला सही आ रहा है, डी ऑप्शन यहाँ पे सही आ, सही यहाँ पे आंसर हो जाएगा। इन राजाओं के बारे में, इनके महत्वपूर्ण फैक्ट के बारे में अगर चर्चा करें, महिपत शाह जिनको गर्व भंजन भी कहा जाता है, गर्व भंजन की उपाधि इनको दी गई है, और इनकी पत्नी का नाम था रानी कर्णावती, जिनको नागकटी रानी के नाम से भी जाना जाता है। और देहरादून का जो करणपुर नामक शहर है वो भी महिपत शाह की पत्नी रानी कर्णावती ने ही बसाया था। उसके बाद यहाँ पे पृथ्वीपति शाह, पृथ्वीपति शाह जो कि सुलेमान सिको था, यहाँ से प्रश्न बनता है सुलेमान सिखाओ को श्रीनगर में संरक्षण देने वाला शासक कौन था, तो वो था पृथ्वीपति शाह। फतेहपति शाह, इनको गढ़वाल का शिवाजी भी कहा जाता है। ये महत्वपूर्ण प्रश्न बन सकता है, गढ़वाल का शिवाजी किसे कहा जाता है, तो फतेहपति शाह को कहा जाता है। और साथ ही साथ गढ़वाल का स्वर्ण युग किसके शासनकाल को माना जाता है, तो वो भी फतेहपति शाह के शासनकाल को माना जाता है। ललित शाह के बारे में मैं आपको बता चुका हूँ, बगवाली पोखर युद्ध में कुमाऊं के राजा को हराया था और वहाँ पे अपने पुत्र प्रद्युम्न शाह को राजगद्दी पर बिठाया था। तो डी ऑप्शन यहाँ पे सही कालक्रम डी ऑप्शन हो जाएगा सही आंसर।
क्वेश्चन नंबर बारह है, नेपाल के शासक अशोक चल ने कत्यूरी राज्य पर कब आक्रमण किया था? तो अशोक चल ने कत्यूरी राज्य पर आक्रमण किया था ग्यारह सौ इक्यानवे में, यानी बी ऑप्शन हो जाएगा सही आंसर। क्वेश्चन नंबर तेरह की ओर बढ़ते हैं। कुली बेगार आंदोलन 1921 के समय अल्मोड़ा का डिप्टी कमिश्नर कौन था? तो अल्मोड़ा का जो डिप्टी कमिश्नर था 1921 में वो था डायबल। अब एक प्रश्न यहाँ से इस प्रकार से भी बन सकता है कि 1921 में कुली बेगार आंदोलन के समय या जब कुली बेगार प्रथा समाप्त हुई थी तो उस समय कुमाऊं का कमिश्नर कौन था? तो कुमाऊं कमिश्नर था पी विढम और अल्मोड़ा का डिप्टी कमिश्नर कौन था? तो वो था डायबल। ये दोनों आपको नोट करने हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह है, अल्मोड़ा जेल व पौड़ी जेल की स्थापना कब हुई? इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों। तो अल्मोड़ा जेल की स्थापना होती है 1816 में, जबकि पौड़ी जेल की स्थापना होती है 1821 में। इस समय कुमाऊं कमिश्नर कौन था? तो कमिश्नर ट्रेल के शासनकाल में 1816 में अल्मोड़ा जेल की स्थापना की गई और 1921 में 1821 में पौड़ी जेल की स्थापना। ट्रेल के शासनकाल के दौरान बहुत सारी महत्वपूर्ण घटनाएं देखने को मिलती है, जैसे कि 1819 में पटवारी पद का सृजन किया गया कमिश्नर ट्रेल के द्वारा। उसी प्रकार से 1822 में कुमाऊं में आबकारी विभाग की स्थापना की गई। 1824 में डबल लॉक व्यवस्था किसके द्वारा शुरू की गई थी? तो ये भी कमिश्नर ट्रेल के द्वारा शुरू की गई थी। तो काफ़ी डिटेल्स में मैंने आपको ये सारे फैक्ट हमारी जो उत्तराखंड हिस्ट्री डिटेल्स वाली सीरीज है 2022 की, तो उसमें आपको बताया गया है, तो उसको आप ज़रूर देखें जो कि नए अभ्यर्थी हैं और आगामी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। क्योंकि कुछ सब्जेक्ट ऐसे होते हैं दोस्तों, जैसे उत्तराखंड हिस्ट्री हो गया या उत्तराखंड जीके हो गया, जितने भी आपके ग्रुप सी के आने वाले एग्ज़ाम हैं भविष्य में भी, वहाँ तक के लिए आपके लिए काफ़ी अच्छी प्रिपरेशन आप अगर आज से स्टार्ट करते हैं तो आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होगा। बढ़ते हैं आगे क्वेश्चन नंबर पंद्रह की ओर। श्रीनगर में केशोराय मठ का निर्माण किस परमार वंशीय राजा के शासनकाल में हुआ? तो केशोराय मठ ये कहाँ स्थित है, प्रश्न यहाँ से बन सकता है, तो ये आपका श्रीनगर में। किस परमार वंशीय राजा के शासनकाल में इस केशोराय मठ का निर्माण श्रीनगर में हुआ? तो वो था श्याम शाह। अब देखो यहाँ से दो तथ्य आपको ध्यान रखने हैं। केशोराय मठ का निर्माण किसने किया, अगर ये प्रश्न बनता है तो निर्माण किया था महिपत शाह ने। अब आपके दिमाग में सवाल उठ रहा होगा कि महिपत शाह तो स्वयं राजा था, तो इसके शासनकाल में इसका निर्माण कैसे नहीं हुआ? तो यहाँ पर मैं आपको फैक्ट बता रहा हूँ कि जो श्याम शाह था, श्याम शाह का चाचा था महिपत शाह। तो जब श्याम शाह राजा था तो उस समय महिपत शाह द्वारा केशोराय मठ का निर्माण श्रीनगर में कराया गया। श्याम शाह की मृत्यु के बाद महिपत शाह बनता है राजा।
तो यानी इसने जब निर्माण कराए केशवराय मठ का, कब कराया था? 1625 में। तो उस समय राजा कौन था? श्याम शाह था। जबकि जो महिपत शाह है वो 1631 के आसपास राजा बनता है। अब ज़्यादा सन आपको ध्यान रखने की जरूरत नहीं है क्योंकि बहुत सारी किताबों में आपको अलग अलग यहाँ पे तिथि देखने को मिलती है। ठीक है, तो फैक्ट मैंने आपको यहाँ पे बता दिया है। एक प्रश्न दोस्तों शायद कनिष्ठ सहायक या वीडियो एग्जाम में बना था 2021 में जो एग्जाम हुए थे कि श्रीनगर में शामशाही बागन बागानी का निर्माण किस राजा ने कराया? तो वो कराया था श्याम शाह ने, शामशाही बागान। तो देखो इसी तरह से क्या बनते हैं, प्रश्न बनते हैं। श्रीनगर में शामशाही बागान का निर्माण किसने कराया था? तो वो भी श्याम शाह ने ही कराया था। क्वेश्चन नंबर 16 है, कालसी अभिलेख की खोज किसने की? तो कालसी अभिलेख की खोज की गई है जॉन फॉरेस्ट द्वारा। कब की गई? 1860 में। कालसी अभिलेख से प्रश्न बनते हैं कि कालसी अभिलेख में किस भाषा का प्रयोग किया गया है? तो प्राकृत भाषा। और किस लिपि में लिखी गई है? तो ब्राह्मी लिपि में। और ये कालसी अभिलेख कहाँ है? तो देहरादून में ये स्थित है। क्वेश्चन नंबर 17 है, अल्मोड़ा में शुद्ध साहित्य समिति की स्थापना किसने की? तो शुद्ध साहित्य समिति की स्थापना अल्मोड़ा में की गई स्वामी सत्यदेव परिव्राजक द्वारा 1913 में। बी ऑप्शन हो जाएगा सटीक आंसर। क्वेश्चन नंबर 18 है, चंद शासन काल में पंचनवीसी का संबंध है। तो पंचनवीसी क्या थी चंद शासन काल में? तो पंचनवीसी थी एक पंचायती कचहरी, यानी बी ऑप्शन हो जाएगा सही आंसर। चंद शासन काल में दोस्तों तीन प्रकार की कचहरियां देखने को मिलती, न्योवाली, बिष्ठाली और पंचनवीसी। तो पंचनवीसी किस प्रकार की कचहरी थी? तो ये थी पंचायती कचहरी। बी ऑप्शन हो जाएगा सही आंसर। क्वेश्चन नंबर 19 है, गोरखा कालीन नैथना का किला कहाँ है? तो नैथना का किला है आपका अल्मोड़ा में। 19 का हो जाएगा बी ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर 20 है, देहरादून में 1918 में होम रूल लीग की शाखा किसने स्थापित की? तो देखो सबसे पहला प्रश्न तो यहाँ से ये बनता है कि देहरादून में होम रूल लीग की शाखा कब स्थापित की गई थी? तो 1918 में। लेकिन उत्तराखंड में होम रूल लीग की स्थापना कब की गई थी? तो उत्तराखंड में होम रूल लीग की स्थापना की गई 1914 में। देहरादून में कब की गई? 1918 में। किसके द्वारा? तो स्वामी विचारानंद सरस्वती जी ने होम रूल लीग की एक शाखा स्थापित की थी देहरादून में 1918 में। सी ऑप्शन आपको ध्यान रखना है। अब बात करते हैं कि बाल गंगाधर तिलक जी ने होम रूल लीग की स्थापना कब की? तो 28 अप्रैल 1916 को, जबकि एनी बेसेंट द्वारा होम रूल लीग की स्थापना की गई थी सितंबर 1916 को। लेकिन उत्तराखंड में दोस्तों ये प्रश्न कई बार बन चुका है, 1914 में होम रूल लीग की स्थापना हो जाती है। तो देहरादून में 1918 में होम रूल लीग की शाखा स्थापित की थी स्वामी विचारानंद सरस्वती जी ने।
क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, कण्वाश्रम किस नदी के तट पर स्थित है? तो कण्वाश्रम है आपका पौड़ी जनपद में और ये है आपका मालिनी नदी के तट पर। सी ऑप्शन हो जाएगा इसका सही आंसर। क्वेश्चन नंबर बाईस है, उत्थान समाचार पत्र के संपादक कौन थे? तो उत्थान समाचार पत्र जिसका प्रकाशन उन्नीस सौ सैंतीस में हुआ था और ये एक साप्ताहिक समाचार पत्र था और इसके संपादक थे ज्योति प्रसाद माहेश्वरी, यानी बी ऑप्शन हो जाएगा बाईस का सही आंसर। क्वेश्चन नंबर तेईस है, गढ़वाल का बारदोली कहा जाता है। तो गढ़वाल का बारदोली है गुजड़ू। अब यहाँ पे देखो कुमाऊं का बारदोली कौन है? तो कुमाऊं का बारदोली कहा जाता है सल्ट को, ठीक है। कुमाऊं का बारदोली हो गया सल्ट और गढ़वाल का बारदोली हो गया गुजड़ू। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, उत्तर प्रदेश पुनर्गठन विधेयक दो हज़ार लोकसभा में कब पारित हुआ? आपको यहाँ पे पारित लिखा हुआ मिल रहा है, ठीक है। एक होता है कब प्रस्तुत किया गया और एक होता है कब पारित हुआ। तो लोकसभा में उत्तर प्रदेश पुनर्गठन विधेयक दो हज़ार पारित हुआ था एक अगस्त दो हज़ार को। ए ऑप्शन हो जाएगा इसका सटीक आंसर। उत्तर प्रदेश पुनर्गठन विधेयक दो हज़ार क्या था, जिसके माध्यम से उत्तराखंड को पृथक किया जाना था। तो लोकसभा में सबसे पहले प्रस्तुत किया जाता है सत्ताईस जुलाई दो हज़ार को, प्रस्तुत की अभी मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। फिर पारित होता है लोकसभा से एक अगस्त दो हज़ार को, फिर राज्यसभा से ये दस अगस्त दो हज़ार को पारित होता है और राष्ट्रपति की इसको मंजूरी मिलती है अट्ठाईस अगस्त दो हज़ार को। तो इस प्रकार से राष्ट्रपति की मंजूरी अट्ठाईस अगस्त दो हज़ार को मिलने के पश्चात उत्तराखंड राज्य का गठन किया जाता है। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, गोरखाकालीन न्याय व्यवस्था दीप व्यवस्था, ये एक गोरखाकालीन न्याय व्यवस्था थी, को किस कुमाऊं कमिश्नर ने समाप्त किया था? तो यहाँ पे कर्नल गोवन, बी ऑप्शन हो जाएगा सही आंसर। कर्नल गोवन द्वारा गोरखाकालीन न्याय व्यवस्था जो कि दीप व्यवस्था थी, एक न्याय व्यवस्था थी गोरखाकालीन, तो इसको समाप्त किया गया था कर्नल गोवन द्वारा। साथ ही साथ दोस्तों कर्नल गोवन द्वारा अठारह सौ छत्तीस में, ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है कर्नल गोवन के बारे में, अठारह सौ छत्तीस में कर्नल गोवन द्वारा दासता पर पूर्ण प्रतिबंध लगाया गया था। तो उत्तराखंड में दासता पर पूर्ण प्रतिबंध लगाने वाला कुमाऊं कमिश्नर कौन था? तो वो था कर्नल गोवन। साथ ही साथ कर्नल गोवन ने महिला विक्रय प्रथा और बाल विक्रय प्रथा भी समाप्त की थी, इन पर भी प्रतिबंध लगाया था। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, निर्बल सेवक समाचार पत्र था। तो जो निर्बल सेवक समाचार पत्र था ये था एक प्रकार का साप्ताहिक समाचार पत्र। बी ऑप्शन हो जाएगा सटीक आंसर। अब यहाँ पे निर्बल सेवक समाचार पत्र, इसका प्रकाशन कब हुआ? तो उन्नीस सौ तेरह में इसका प्रकाशन हुआ। और कहाँ से इसका प्रकाशन हुआ? तो इसका प्रकाशन होता है देहरादून से निर्बल सेवक का, और ये एक प्रकार का साप्ताहिक समाचार पत्र था।
क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, कठेत गर्दी का संबंध गढ़वाल के किस परमार वंशीय राजा के शासनकाल से है? तो कठेत गर्दी का जो संबंध है वो है फतेहपति शाह से। अब कई अभ्यर्थी इस बात से भी अनजान होंगे कि ये कठेत गर्दी क्या थी। तो कठेत गर्दी देखो, महिपत शाह जब राजा बनता है तो ये एक छोटी सी उम्र में राजा बनता है और इसकी संरक्षिका के रूप में राजमाता कटोची देवी इसका राजकाज देखती है, इसकी संरक्षिका का कार्यभार संभालती है। तो कटोची देवी जब संरक्षिका थी तो उस समय हरक सिंह कटोच के पांच पुत्रों ने जनता पर बहुत सारे अत्याचार किए थे और जनता पर हुए इन अत्याचारों को कहा जाता है कठेत गर्दी। तो ये किसके शासनकाल की घटना है? महिपत शाह के शासनकाल की घटना, जब इसकी राजमाता कौन थी? वो थी राजमाता कटोची देवी जी। तो उस समय फतेहपत शाह छोटा था तो ये तो कुछ कर नहीं सकते थे, तो इसलिए यहाँ पे कठेत गर्दी का संबंध है फतेहपति शाह से। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, गोरखा शासन के समय शुभ अवसरों व शादी के समय लिया जाने वाला कर का नाम क्या था? शुभ अवसरों और शादी के समय जो लिया जाने वाला कर था वो था टीका भेंट कर। सी ऑप्शन हो जाएगा सही आंसर। अब देखो यहाँ पे पुंगाड़ी कर था, कर क्या था? तो ये था एक प्रकार का भूमि कर। अभी भी आप गढ़वाल में जाओ, कुमाऊं का तो शायद मुझे नहीं पता, लेकिन गढ़वाल में अभी भी भूमि को क्या कहा जाता है? पुंगड़ी कहा जाता है। तो पुंगाड़ी कर का संबंध था भूमि कर से, शायद कुमाऊं में भी यही कहा जा सकता है। तो कुमाऊं वाले बता सकते हैं कि भूमि को वहाँ पे, वहाँ की आम भाषा में क्या कहा जाता है। उसके बाद सलामी कर, तो सलामी एक प्रकार का नजराना भेंट कर था। टीका भेंट कर मैंने आपको बता दिया है, ये शादी अवसरों या शुभ अवसरों पर लिया जाने वाला कर था। और तिमारी कर क्या था? तो ये था गोरखा फौजदारों और सूबेदारों को दिया जाने वाला कर। तो चारों करों के बारे में मैंने आपको यहाँ पे बता दिया है डिटेल्स में। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, निम्न में से कौन अल्मोड़ा अखबार के संपादक नहीं रहे? तो अल्मोड़ा अखबार के संपादक बुद्धिवल्लभ पंत जी रहे, क्योंकि बुद्धिवल्लभ पंत जी ने ही अठारह सौ इकहत्तर में सर्वप्रथम अल्मोड़ा अखबार निकाला था और इसके ये प्रथम संपादक थे। मुंशी इम्तियाज अली ये भी रहे हैं और जीवानंद जोशी भी रहे हैं। तो डी ऑप्शन यहाँ पे सही आंसर है, श्रीदेव सुमन जो कि अल्मोड़ा अखबार के संपादक नहीं रहे। क्वेश्चन नंबर तीस है, चंद वंश का प्रथम शासक जिसने दिल्ली के सुल्तान फिरोज शाह तुगलक से मुलाकात की थी। तो फिरोज शाह तुगलक से मुलाकात करने वाला चंद वंश का जो शासक था वो था यहाँ पे ज्ञानचंद, यानी तीस का हो जाएगा बी ऑप्शन। और फिरोज शाह तुगलक जो कि तुगलक वंश से संबंधित था, दिल्ली का सुल्तान था, उसने ज्ञानचंद को गरुड़ की उपाधि दी, तो इसलिए ज्ञानचंद को ज्ञान गरुड़ चंद के नाम से भी जाना जाता है।
क्वेश्चन नंबर इकतीस है, तिलाड़ी कांड का संबंध है। तो तिलाड़ी जो कांड का संबंध है ये है वन अधिकारों से। तिलाड़ी कांड ये टिहरी रियासत में हुआ था, रवाई में, तो इसलिए इसको रवाई कांड या तिलाड़ी कांड के नाम से भी जाना जाता है। कब हुआ था? तो 30 मई 1930 को, और उस समय टिहरी रियासत के राजा थे नरेंद्र शाह। नरेंद्र शाह के दीवान थे चक्रधर जुयाल, जो कि वन अधिकारों के लिए जो लोग आंदोलन कर रहे थे उन पर, उन निहत्थे लोगों पर ये गोली चला देते हैं। तो इस कांड को जाना जाता है तिलाड़ी कांड या रवाई कांड के नाम से। ये किस नदी के तट पर हुआ था? तो ये हुआ था यमुना नदी के तट पर। नदी भी पूछी जा सकती है क्योंकि किसी भी प्रकार का प्रश्न आपसे बन सकता है। जो फैक्ट आप पढ़ते हैं, जो पॉइंट आप पढ़ते हैं, उसके बारे में संपूर्ण फैक्ट की जानकारी आपको होनी जरूरी है। और इस तिलाड़ी कांड को उत्तराखंड का जलियांवाला बाग हत्याकांड के नाम से भी जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, गढ़वाल हितकारिणी सभा की स्थापना कब हुई? तो गढ़वाल हितकारिणी सभा की स्थापना होती है 1901 में। इसका उद्देश्य था जनता को शिक्षित करना और जितनी भी कुप्रथाएं हैं उत्तराखंड में उनको समाप्त करना। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, योद्धे की ताम्र मुद्राओं में किस लिपि का प्रयोग किया जाता है? योद्धेय इनकी ताम्र मुद्राओं में आ, किस लिपि का प्रयोग किया गया है? तो ये है आपकी ब्राह्मी लिपि का प्रयोग किया गया है योद्धे की ताम्र मुद्राओं में। योद्धे की ताम्र मुद्राओं की अगर बात करें तो इनके अग्रभाग में एक इष्ट देवता, जो कि इनके कार्तिकेय इष्ट देवता थे, उनका चित्रण देखने को मिलता है, जबकि पश्च भाग में एक देवी का चित्रण देखने को मिलता था। और ब्राह्मी लिपि में लिखे गए इनके ये योद्धे के ताम्रपात्र ये कहाँ कहाँ से प्राप्त हुए उत्तराखंड से? तो जौनसार बाबर क्षेत्र हो गया, कालूडंडा का क्षेत्र हो गया, सहारनपुर क्षेत्र हो गया, इन क्षेत्रों से योद्धेयों की ताम्र मुद्राएं प्राप्त हुई थी जिसमें ब्राह्मी लिपि का प्रयोग किया गया है। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय ब्रिटिश गढ़वाल का डिप्टी कमिश्नर कौन था? तो ब्रिटिश गढ़वाल, देखो आप सभी जानते हैं कि जब कुमाऊं कमिश्नरी का विभाजन किया गया था किया गया था तो वहाँ पे ब्रिटिश गढ़वाल को विभाजित किया गया था अठारह सौ उनचालीस में और इसका मुख्यालय बनाया गया था श्रीनगर गढ़वाल। फिर 1840 में पौड़ी जनपद का गठन किया जाता है और ब्रिटिश गढ़वाल का मुख्यालय पौड़ी में स्थानांतरित किया जा चुका है। यानी अठारह सौ उनचालीस में कुमाऊं कमिश्नरी अलग है और यहाँ पे ब्रिटिश गढ़वाल अलग है। तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय ब्रिटिश गढ़वाल का जो डिप्टी कमिश्नर था तो वो था यहाँ पे बेकेट। चौंतीस का हो जाएगा यहाँ पे बी ऑप्शन सही आंसर। अब प्रश्न यहाँ से ये बनता है कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय कुमाऊं कमिश्नरी का कमिश्नर कौन था? तो वो था हेनरी रैमजे।
आगे बढ़ते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर 35 की ओर। उत्तराखंड से किस व्यक्ति ने दांडी यात्रा यानी दांडी यात्रा में भाग लिया था? गांधी जी की दांडी यात्रा में उत्तराखंड से तीन व्यक्तियों ने भाग लिया था। कौन कौन से थे वो तीन व्यक्ति, आपको नाम जरूर याद रखना है। नंबर वन ज्योतिराम कांडपाल, तो यहाँ पे तो ये बी ऑप्शन सही है। दूसरे व्यक्ति थे दोस्तों भैरव दत्त जोशी और तीसरे व्यक्ति थे खड़क बहादुर। तो तीनों व्यक्ति इंपॉर्टेंट है, यहाँ से प्रश्न बनता है। तो ज्योतिराम कांडपाल इनमें से ऑप्शन हो जाएगा सही आंसर, जिन व्यक्ति ने गांधी जी की दांडी यात्रा में उत्तराखंड से भाग लिया था। क्वेश्चन नंबर 36 है, विचारी व अविचारी पदों का सृजन किस गोरखा सूबेदार ने किया? तो यहाँ पे हो जाएगा सही आंसर 36 का बी ऑप्शन, रणजोर थापा। रणजोर थापा जिसने विचारी और अविचारी पदों का सृजन किया। विचारी का मतलब होता है जज और अविचारी का मतलब होता है अधिशासक। रणजोर थापा जो कि गढ़वाल का द्वितीय गोरखा सूबेदार था, इसने विचारी और अविचारी पदों का सृजन किया था। क्वेश्चन नंबर 37 है, जूला पैमाइश नामक भू व्यवस्था किसने करवाई? तो जूला पैमाइश नामक भू व्यवस्था कराई थी प्रताप शाह ने। अच्छा, अब देखो कब कराई थी, तो 1873 में। और जूला पैमाइश नामक भू व्यवस्था के अंतर्गत प्रताप शाह ने लगभग अपने राज्य को, अपनी रियासत को 22 पट्टियों में विभाजित किया था और प्रत्येक पट्टी में एक एक कर लेने वाले व्यक्ति की नियुक्ति की थी। तो प्रताप शाह द्वारा 1873 में जूला नामक, जूला पैमाइश नामक भू व्यवस्था कराई गई थी। क्वेश्चन नंबर 38 है, निम्बर वंश का सर्वाधिक उल्लेख मिलता है। तो निम्बर वंश ये कार्तिकेयपुर राजवंश का दूसरा परिवार था निम्बर वंश, और इसका जो सर्वाधिक उल्लेख मिलता है वो मिलता है पांडुकेश्वर ताम्रपत्र से। अब प्रश्न ये बन सकता है कि पांडुकेश्वर ताम्रपत्र कहाँ से मिला, तो ये मिला जोशीमठ से। जोशीमठ से प्राप्त हुआ था पांडुकेश्वर ताम्रपत्र। अब जोशीमठ से यहाँ पे कार्तिकेयपुर राजवंश का एक संबंध है, क्योंकि कार्तिकेयपुर राजवंश की जो प्रथम राजधानी मानी जाती है वो चमोली के जोशीमठ में ही मानी जाती है। कार्तिकेयपुर राजवंश का संस्थापक माना जाता है बसंत देव को, जो कि कार्तिकेयपुर राजवंश के प्रथम परिवार का भी था, जबकि जो निम्बर वंश है ये कार्तिकेयपुर राजवंश का द्वितीय परिवार है। ठीक है, तो निम्बर वंश का भी सर्वाधिक उल्लेख मिलता है पांडुकेश्वर ताम्रपत्र से। ये परिवार अगर आपको समझ में नहीं आ रहे हैं तो आप हमारी डिटेल्स वाली सीरीज जरूर देखें, Uttarakhand history 2022। क्वेश्चन नंबर उनचालीस है, उत्तराखंड का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम सेनानी था, तो कालू मेहरा, जिसे माना जाता है उत्तराखंड का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम सेनानी। क्वेश्चन नंबर 40 है, नायिका बालिका रक्षा कानून कब बना? तो नायिका बालिका रक्षा कानून बना था 1929 को। और अब देखो यहाँ पे एक प्रश्न ये बन सकता है कि नायक सुधार समिति, इसका गठन कब किया गया था? तो 1919 में किया गया था नायक सुधार समिति का गठन। और इसका मुख्य उद्देश्य यही था कि जो नायक समाज है, जो नायक जाति है, उसका उद्धार करना, वहाँ की जो छोटी छोटी कन्याएं हैं, जो बालिकाएं जो वेश्यावृत्ति में चली जाती हैं, उनको वापस लाना या इस कार्य में, इस कार्य को करने के लिए उस पर रोक लगाना। तो 1919 में गठित की गई थी नायक सुधार समिति। और इसी के ठीक 10 साल बाद उन्नीस सौ उनतीस में, इस समय कुमाऊं कमिश्नर थे एन सी स्टिप, तो उन्नीस सौ उनतीस में नायिका बालिका रक्षा कानून बन जाता है, जिसका मुख्य उद्देश्य था नायक समाज की कन्याओं में वेश्यावृत्ति कराने पर निषेध या रोक लगाना। तो सी ऑप्शन हो जाएगा सही आंसर। नायक समाज क्या था, नायक समाज की उत्पत्ति या नायक जाति की उत्पत्ति किस प्रकार से हुई, ये मैंने आपको चंद वंश में काफ़ी डिटेल्स में बता रखा है। तो 40 का यहाँ पे सी ऑप्शन हो जाएगा सही आंसर। दोस्तों ये थे उत्तराखंड हिस्ट्री के एमसीक्यू सीरीज के फर्स्ट पार्ट के टॉप 40 क्वेश्चन। और अभी नेक्स्ट डे भी ऐसी लगातार आपके लिए आ, मतलब एक या दो दिन छोड़ के, क्योंकि बीच में आपके लिए डिस्ट्रिक्ट सीरीज एमसीक्यू सीरीज भी आएगी, परीक्षा वाणी की एमसीक्यू सीरीज भी आने वाली है और जिल, जिला सीरीज भी हो गया, ठीक है। तो इस प्रकार से आपके लिए एमसीक्यू सीरीज यहाँ पे उत्तराखंड जीके की चलने वाली है, क्योंकि उत्तराखंड जीके का कोर्स हम लगभग आपको कंप्लीट करा चुके हैं। कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट हम बीच बीच में जरूर लेके आएंगे जहाँ से इंपॉर्टेंट प्रश्न बन सकते हैं, और इसी प्रकार से आपके लिए यहाँ पे एमसीक्यू सीरीज लेके आएंगे ताकि आपका रिवीजन अब लगातार हो सके, क्योंकि अब आपका रिवीजन कराना है। तो उम्मीद करेंगे कि ये वाली सीरीज़ आपको पसंद आएगी और इसका Pdf आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।